Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck triple two. मैं हूँ पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइज, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक और नई रीडिंग, और आज हमारी इस रीडिंग का टॉपिक है कि आप जिस पर्सन के साथ डील कर रहे हैं या जिनके लिए भी आप आज इस रीडिंग तक आए हैं, उनका kal raat क्या सोचना था आपके बारे में, या आप लोगों के बीच में जो भी रिश्ता है उसके बारे में, या वो आपके बारे में कुछ सोच भी रहे थे या नहीं सोच रहे थे, अगर सोच रहे थे तो क्या सोच रहे थे। इन सभी सवालों के जवाब हम टैरो के माध्यम से देखने की कोशिश करेंगे। ठीक है, बस गाइस आपको यहाँ पर ये ज़रूर ध्यान रखना होगा, जो भी रीडिंग होगी वो जनरल, कलेक्टिव और एक टाइमलेस रीडिंग होगी। मैरिड अनमैरिड कोई भी पर्सन ये रीडिंग देख सकता है। ऑल साइन बेस्ड रीडिंग होगी, जेंडर स्पेसिफिक बिल्कुल भी नहीं है, यानी कि लड़का लड़की कोई भी रीडिंग देख सकता है। तो चलिए चेक कर लेते हैं कि कल रात ये पर्सन क्या सोच रहे थे, इनका क्या सोचना था आपको लेकर या आप लोगों के बीच के रिश्ते को लेकर। गाइड कीजिए universe, please divine, please archangels, please holy angels, please spirit guide. मुझे गाइड कीजिए, बताइए कल रात व्यूअर्स के पर्सन क्या सोच रहे थे उनके विषय में। यूनिवर्स गाइड कीजिए और बताइए इस रिश्ते के विषय में। गाइड कीजिए यूनिवर्स, बताइए। बहुत सारे कार्ड्स हैं। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए कल रात व्यूअर्स के पर्सन किस एनर्जीज में थे, क्या सोच रहे थे इनके विषय में। यूनिवर्स गाइड कीजिए। तो पहला आया है द माइजर, रिपनेस। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए कल रात व्यूअर्स के पर्सन क्या सोच रहे थे। यूनिवर्स, द ड्रीम. गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए कल रात व्यूअर्स के पर्सन क्या सोच रहे थे, किस एनर्जीज में थे ये। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए किस तरह के थॉट्स में ये घिरे हुए थे। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए कंडीशनिंग। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए कल रात इस पर्सन की क्या एनर्जीज रही हैं, क्या सोचना रहा है इस पर्सन का। यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए कल रात इस पर्सन की क्या एनर्जीज रही है। Isolation. And bottom of the deck यहाँ पर आया है सिजोफ्रेनिया। तो देखिए एनर्जीज डिस्कस कर लेते हैं। जैसे यहाँ पर है टॉरस, वर्गो एंड कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या एंड मकर राशि, जेमिनाई, लिब्रा एंड एक्वेरियस, मिथुन, तुला एंड कुंभ राशि, कैंसर, पाइसेस एंड स्कॉर्पियो, कर्क, मीन एंड वृश्चिक राशि। ठीक है, गाइड कीजिए universe, please divine, please archangels, please holy angels, please spirit guide. मुझे गाइड कीजिए, बताइए द माइजर के मामले में कल रात इस पर्सन की क्या एनर्जीज रही हैं। यूनिवर्स द माइजर को क्लैरिफाई कीजिए, बताइए इस मामले में कल रात इस पर्सन की क्या एनर्जीज रही हैं। तो यहाँ पर आया है अवेयरनेस, रिपनेस के मामले में कल रात इस पर्सन की क्या एनर्जीज रही है यूनिवर्स? सॉलिट्यूड, गाइड कीजिए यूनिवर्स। और द ड्रीम के मामले में कल रात इस पर्सन की क्या एनर्जीज रही है? स्टैंड योर ग्राउंड। कंडीशनिंग के मामले में इस पर्सन की कल रात क्या एनर्जीज रही है, क्या सोचना रहा है इनका? कॉन्फ्लिक्ट एंड डिफीट। आइसोलेशंस के मामले में कल रात इस पर्सन की क्या एनर्जीज रही है यूनिवर्स, गाइड कीजिए बताइए। तो यहाँ पर आया है आपका mental conflict and bottom of the deck है मूवमेंट, चॉइसेस एंड डिसीजंस। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर एरीज, लियो एंड सजिटेरियस यानी कि मेष, सिंह एंड धनु राशि भी आ गया है। तो ओवरऑल सभी एनर्जीज यहाँ पर हो गई हैं। नंबर टू और नाइन ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए दिख रहा है, यानी कि फरवरी और सितंबर मंथ जो किसी ना किसी तरह से आपसे रिलेट करता होगा। सबसे पहली चीज़ तो मैं यहाँ पर आपको ये क्लियर करना चाहूँगी कि कल रात इस पर्सन ने जो भी सोचा, एक्स वाई जेड कुछ भी सोचा हो, इन्होंने वो एनर्जीज, वो सोच अपनी किसी से एक्सप्रेस नहीं करी है। यानी कि इस पर्सन ने जो भी सोचा वो सिर्फ और सिर्फ इनके दिल में रहा है। With this the isolation and the miser card, यानी कि ये पर्सन कल रात काफ़ी ज़्यादा सैड एनर्जी में और काफ़ी ज़्यादा गहन सोच में डेफिनेटली थे। अब सवाल मेन आता है कि ऐसा क्या सोच रहे थे ये कल रात। देखिए सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पर ये दिख रही है कि ये पर्सन अपने आप को ना काफ़ी ज़्यादा हारा हुआ फील कर रहे थे, एक ऐसी एनर्जीज में फील कर रहे थे जहाँ पर ये अकेले रह गए हैं, कमज़ोर पड़ गए हैं और इस एनर्जी से निकल पाने के लिए इनके पास कोई भी रास्ता नहीं है। तो इस चीज़ को लेकर ये पर्सन कल रात काफ़ी ज़्यादा हेल्पलेस फील कर रहे थे। यहाँ पर भी इनके पैर बंधे हुए हैं और यहाँ पर भी ये काफ़ी ज़्यादा हारा हुआ और कमज़ोर फील कर रहे थे। इन्हें ऐसा फील हो रहा था कि ये जो भी कर रहे हैं अपनी लाइफ को सही करने के लिए, या फिर जितना भी इन्होंने अभी तक वेट करा है या अपने लिए जितना भी ये खड़े रहे हैं, स्टैंड लिया है, वो सब बेकार गया है। तो ये पर्सन कहीं ना कहीं जो भी अभी तक करते आए हैं, वेट कर रहा कर रहे हो या जो भी इन्होंने अपनी साइड से करा हो, उस चीज़ के मामले में ये पर्सन यही सोच रहे थे कि इन्होंने जो भी अपने लिए स्टैंड लिया, जितना भी इन्होंने वेट करा, सब्र करा, वो सब इनका बेकार गया। और उस चीज़ को सोच सोच कर ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा हारा हुआ और कमज़ोर अपने आप को फील कर रहे थे। सोच ये डेफिनेटली बहुत ज़्यादा रहे थे, कंफ्यूज्ड भी बहुत थे, बहुत सारे थॉट्स जैसे एक साथ इनके दिमाग में चल रहे हों, एक तरह से काफ़ी सारे थॉट्स इनके माइंड में इतना ज़्यादा लोड डाल रहे थे।
कि ये पर्सन अपने आप को काफ़ी ज़्यादा ओवरलोड फील कर रहे थे दिमाग के मामले में कि किस थॉट को ये सुने, किस थॉट को ये छोड़े, इस चीज़ का इन्हें कोई आइडिया ही नहीं हो रहा था। ठीक है, मुझे यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि हालांकि ये पर्सन इतने कॉन्फ्लिक्ट की वजह से, इतनी सैड एनर्जीज़ की वजह से सो तो नहीं पाए हैं, जितने भी पल ये सोए हैं उतने पल इन्हें आपके ख्वाब, आपका साथ नज़र आया है उस पल में जब भी ये सोए। हालांकि ये सोए तो नहीं है क्योंकि दिमाग में इनके कुछ ना कुछ चलता रहा है। जब इन्हें नींद आई तो इन्हें सिर्फ और सिर्फ आपका ख्वाब आया और वो ख्वाब कहीं ना कहीं इनसे इंट्यूशनली आपकी तरफ बढ़ने के लिए बोल रहा था या गाइड कर रहा था। और इस पर्सन को वो ख्वाब कहीं ना कहीं ये गाइड कर रहा था कि अगर ये आपकी तरफ बढ़ते हैं, आपकी तरफ बढ़ने का डिसीज़न लेते हैं, मूव करते हैं आपकी तरफ बढ़ने के, तो ये डेफिनेटली सारे कन्फ्यूज़न से निकल जाएंगे जो भी इनके दिमाग में चल रहे हैं, जिसे इन्हें कहीं ना कहीं छुपाना पड़ रहा है, दिल में दबाए रखना पड़ रहा है। तो इस तरह के ख्वाब इन्हें दिखाई दिए जो कि इनके इंट्यूशंस के बेसिस पर इन्हें दिख रहे थे। ठीक है, आप लोगों के बीच में डेफिनेटली कुछ ऐसी चीज़ हुई है, कुछ ऐसी लड़ाई हुई है जिसमें बेसिकली ये पर्सन आपके अगेंस्ट खड़े होकर ऐसा फील कर रहे हैं काफ़ी लंबे समय से कि ये अपने सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए लड़ रहे हैं या अपने लिए स्टैंड लिए हुए खड़े हैं। ये ऐसा फील करके उसी बेसिस पर ये पर्सन आपके अगेंस्ट खड़े हुए हैं काफ़ी वक्त से। ठीक है, लेकिन कल रात ये पर्सन उस चीज़ को लेकर अपने आप को कमज़ोर फील डेफिनेटली कर रहे थे कि ये कमज़ोर पड़ गए हैं। ठीक है, उसके अलग मुझे यहाँ पर यह भी दिख रहा है कि ये पर्सन जितना अंदर से अब हार गए हैं, टूट गए हैं, उतना ये आपको शो नहीं कर रहे हैं, क्योंकि the miser and isolation card ये बता रहा है कि ये पर्सन अंदर से सैड बहुत है, रो बहुत रहे हैं, लेकिन ऊपर से ये डेफिनेटली आपको यही दिखा रहे होंगे कि ये इस दर्द से मैच्योर हो रहे हैं, ये इस दर्द से बहुत कुछ सीख रहे हैं, ये इस दर्द से बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रूड हो गए हैं। तो ये डेफिनेटली एक दिखावे वाला मुखौटा भी पहने हुए हैं कि ऊपर से कुछ और आपको दिखा रहे हैं और अंदर से इनकी ये एनर्जीज हैं जो कल रात कहीं ना कहीं उभर उभर कर भी आई है। ठीक है, टैरो से देखते हैं तो और अच्छे से आइडिया होगा। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए द माइजर के मामले में व्यूअर्स के पर्सन की क्या एनर्जीज रही है कल रात। यूनिवर्स गाइड कीजिए। One two three four.
तो यहाँ पर आया है the world, strength, two of cups and six of wands. देखिए सबसे पहली चीज़ तो ये दिख रही है कि आप लोगों के बीच में है ज्योग्राफिकली दूरियाँ, ठीक है। कल रात डेफिनेटली ये पर्सन आपके बारे में, आपके साथ के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे थे। इंट्यूशनली इन्हें आपका साथ, आपके साथ वापस से रीयूनियन में आना और आपकी तरफ बढ़कर इस प्यार को जीत हासिल कराने वाले थॉट्स चल रहे थे। वो बात और है कि इस पर्सन ने इन थॉट्स को कहीं ना कहीं अपने अंदर तक ही सीमित रखा, लेकिन डेफिनेटली इस पर्सन के मन में डीप इनसाइड आपको लेकर, आपके प्यार को लेकर इम्पोर्टेंस समझ में आ रही थी कि आप इनकी लाइफ में क्या मैटर रखते हो, आपका साथ इनकी लाइफ में क्या मैटर रखता है और आपके साथ के लिए इन्हें बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ भी जुटानी पड़ेगी। तो इस तरह के थॉट्स इस पर्सन के मन में डीप इनसाइड काफ़ी ज़्यादा चले हैं, ये चीज़ें हैं। यानी कि ये पर्सन कल रात एक ऐसी एनर्जीज़ में थे जिसमें ये इतना ज़्यादा वीक हो रहे थे कि ये जब हिम्मत के बारे में सोच भी रहे थे ना कि ये अपने अंदर हिम्मत कैसे लाएं, तो इन्हें आपका साथ याद आ रहा था कि इनके पास वापस से वो स्ट्रेंथ तभी आएगी जब ये आपकी तरफ बढ़ेंगे, आप दोनों का साथ एक दूसरे के साथ होगा। तो इस तरह की फीलिंग्स इस पर्सन के अंदर थी और ये जो थॉट्स इनके मन में थे ना, वो इनकी इंट्यूशन इन्हें कह रही थी, इनकी खुद की अंतरात्मा इन्हें कह रही थी कि अगर तुम्हें स्ट्रांग बनना है, वापस से अपनी पावर को अपने हाथ में लेकर आना है, तो डेफिनेटली इन्हें आपकी तरफ बढ़ना होगा। रिपनेस को क्लैरिफाई कीजिए और बताइए रिपनेस के मामले में कल रात इस पर्सन की क्या एनर्जीज रही है, गाइड कीजिए यूनिवर्स, बताइए। वन टू थ्री फोर। तो देखिए यहाँ पर आया है ace of pentacles, eight of swords आया है रिवर्स्ड में, सेवन ऑफ कप्स आया है and eight of pentacles. Definitely यहाँ पर नंबर एट आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी कि अगस्त मंथ, ठीक है। देखिए कल रात डेफिनेटली ये पर्सन बहुत गहन सोच में थे, बहुत एक्सेस में मुझे दिख रहा है with this seven of cups card, यानी कि ये पर्सन एक ऐसी गहन सोच में थे जिसमें ये बहुत सारे रास्ते ढूंढ रहे थे, बहुत सारे ऑप्शंस ढूंढ रहे थे कि कैसे ये इस स्टक एनर्जी से, इस, इस अकेलेपन वाली एनर्जी से, इस कंफ्यूजिंग वाली एनर्जी से बाहर निकले, ठीक है। क्योंकि कंफ्यूजन में ये डेफिनेटली थे, दिमाग में बहुत सारे थॉट्स थे। तो वो यहाँ पर यही दिखा है कि इस पर्सन के दिमाग में बहुत सारे थॉट्स एक साथ काबू करे हुए थे और वो थॉट्स थे कि कैसे ये इस स्टक एनर्जी से बाहर निकले।
कैसे ये इस रिश्ते पे या अपने आप को इस स्टक एनर्जी से फ्री करने के लिए क्या काम करे, किस तरफ बढ़े, किस तरह एफर्ट करे कि ताकि ये अपने आप को फ्री कर सके। तो ये पर्सन डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा इस गहन सोच में यहाँ पर दिख रहे हैं। और उसके अलग यहाँ पे with this ace of pentacles card ये भी बता रहा है कि ये पर्सन उस स्टक एनर्जी से निकलकर अपने जीवन में एक नई शुरुआत करने के मामले में भी सोच रहे थे कि जब ये इस एनर्जी से निकलेंगे, इससे निकलने के लिए इनके पास जब कोई रास्ता होगा ना, तभी ये अपनी ग्रोथ की तरफ, अपने पेंटिकल्स की तरफ ज़्यादा फोकस हो पाएंगे, या फिर आपके साथ इनका जो भी रिश्ता है उसमें एक हेल्दी बिगनिंग तभी हो पाएगी जब ये जब ये इस स्टक एनर्जी से निकलेंगे। तो डेफिनेटली इस पर्सन के दिमाग में बहुत सारे ऑप्शंस निकल चल रहे थे इस एनर्जी से निकलने के लिए, इस अकेलेपन से निकलने के लिए। तो कल रात इस पर्सन ने डेफिनेटली एक सॉल्यूशन ढूंढने की कोशिश करी है ताकि अपने आप को फ्री कर सके और अपनी लाइफ में एक स्टेबिलिटी को लेकर आ सके। तो ये पर्सन कल रात डेफिनेटली इस एनर्जीज में थे, ठीक है। द ड्रीम के मामले में बताइए यूनिवर्स, इस मामले में इस पर्सन की क्या एनर्जीज रही है। तो देखिए यहाँ पे टेन ऑफ कप्स आया है, टू थ्री फोर। तो यहाँ पे है five of swords, ten of pentacles, four of pentacles and ten of cups. यहाँ पर नंबर टेन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, यानी कि अक्टूबर मंथ। देखिए बेसिकली यहाँ पर ये दिख रहा है कि डेफिनेटली आप लोगों के बीच में फैमिली को लेकर काफ़ी ज़्यादा लड़ाई झगड़े हुए हैं, फैमिली को लेकर काफ़ी ईगो क्लैश हुए हैं और इसी लड़ाई झगड़े में कहीं ना कहीं आप दोनों ने एक दूसरे को काफ़ी गलत वर्ड्स भी बोले हैं। काफ़ी मतलब आप लोगों के बीच में अनबन हुई है फैमिली को लेकर, चाहे आप मैरिड हो या अनमैरिड हो, चाहे आपके पर्सन को आपके अगेंस्ट करा गया हो, किसी तरह की कोई गलत फहमी डालकर इनके मन में किसी तरह का ट्रस्ट इश्यूज क्रिएट करके इनके मन में, या फिर किसी तरह का डिफ्रेंशिएट क्रिएट करके इनके मन में, ठीक है। जैसे हो सकता है कास्ट, ट्रेडिशंस, परंपरा, बड़ा छोटा, एज गैप बहुत है, पैसों को लेकर बहुत ज़्यादा स्टेटस का गैप है, तो इस तरह से इस पर्सन के दिल में ना आपको लेकर किसी तरह की कोई मिसअंडरस्टैंडिंग डाली, जिस रीज़न की वजह से ये आपसे लड़े। और ये पर्सन जो आपसे लड़ रहे थे, इन्हें यही लग रहा था कि ये सही कर रहे हैं, ये अपने लिए स्टैंड ले रहे हैं, अपनी फैमिली के लिए स्टैंड ले रहे हैं, अपनी फैमिली के लिए ऐसा कर रहे हैं, और इसी रीज़न की वजह से अभी तक भी आपसे लड़ते आए, आपके अगेंस्ट रहे। बट इस पर्सन को क्योंकि कल रात आपके बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ख्वाब दिखाई दिए, आपके साथ फैमिली दिखाई दिए, बच्चे दिखाई दिए, फ्यूचर दिखाई दिया, तो ये पर्सन कहीं ना कहीं कंफ्यूजिंग वाली एनर्जीज में रहे कि इन्हें ऐसा क्यों दिखाई दिया, जबकि ये आपके अगेंस्ट खड़े हैं।
और इतनी आप लोगों के बीच में बातें हो गई हैं जो आप दोनों ने ही दिल से पकड़कर बैठ रखी हैं, यानी कि इन्होंने भी सीने से लगाकर रख रखा है उन बातों को और आपने भी रख रखा है, फिर आप इन्हें सपनों में क्यों दिखाई दिए? तो इस तरह के थॉट्स, इस तरह का कन्फ्यूज़न इस पर्सन के मन में रहा, क्योंकि ये बेसिकली अभी तक आपको ऐसा ही शो कर रहे हैं कि आपके अगेंस्ट खड़े हैं, ठीक है। हालांकि इस पर्सन की इंट्यूशन इन्हें आपकी तरफ बढ़ने के लिए बोल रही है, लेकिन दिमाग इस पर्सन का इसी तरह से इन्हें गाइड कर रहा है कि ये आपके अगेंस्ट खड़े हैं और ये जो भी कर रहे हैं अपने परिवार के लिए कर रहे हैं, ठीक है। ऐसे थॉट्स इस पर्सन के मन में काफ़ी ज़्यादा चले हैं। कंडीशनिंग को क्लैरिफाई कीजिए और बताइए इस मामले में इस पर्सन की कल रात क्या एनर्जीज रही है यूनिवर्स। वन टू थ्री फोर। तो यहाँ पर आया है eight of wands, knight of pentacles, the magician and the emperor, ठीक है। देखिए मुझे यहाँ पर डेफिनेटली आप लोगों के केस में कोई फादर इश्यूज दिख रहा है with this the emperor card, ego ज़्यादा दिख रही है, यानी कि कोई भी हो ये थर्ड पार्टी, लेकिन ये जो भी थर्ड पार्टी है इसकी ईगो ने ही आप लोगों के रिश्ते को स्टक कर रखा है, उसमें हर तरह की दिक्कतों को पैदा कर रखा है और इस पर्सन को भी स्टक इसी ईगो ने कर रखा है, ये जो थर्ड एनर्जी है इनकी ईगो ने, ठीक है। तो कल रात ये पर्सन कहीं ना कहीं इन्हीं की इस ईगो के मामले में अपने आप को हारा हुआ फील कर रहे थे और स्टक फील कर रहे थे। इन्हें ऐसा फील हो रहा था इनके मामले में कि ये इतने ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड है, इतने मैनिपुलेटिव हैं कि इन्होंने ही इस पर्सन को यानी कि आपके पर्सन को स्लो कर रखा है, लॉजिक के हिसाब से चलाने के लिए मजबूर कर रखा है, नहीं तो कब तक इनकी लाइफ में मूवमेंट आ गया होता, नहीं तो कब तक इनकी लाइफ में आप लोगों के बीच में बातचीत शुरू हो गई होती। तो इस तरह के थॉट्स इस पर्सन के मन में चल रहे थे। तो मैंने आपको बोला ना काफ़ी ओवरलोड हो रहे थे ये पर्सन दिमाग के मामले में, बहुत सारे थॉट चल रहे थे जिसमें कभी आपको गलत सोचते थे, कभी उस थर्ड पार्टी को गलत सोचते थे। उसी जद्दोजहद में ये पर्सन ने पूरी रात गुजारी है, ऐसा यहाँ पर दिख रहा है। यानी कि इस पर्सन ने अगर आपकी तरफ बढ़ने के बारे में सोचा तो ये, ये भी सोच रहे थे कि ऐसा क्यों सोच रहे हैं। साथ में इस पर्सन के मन में ये भी आया कि ये आज स्टक क्यों है, यह कमज़ोर क्यों है, क्योंकि इस थर्ड पार्टी ने आपके पर्सन को कभी अपने लिए स्टैंड लेने के लिए मौका ही नहीं दिया। ये इसी रीज़न की वजह से अपने आप को काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर फील कर रहे थे और स्लो भी फील कर रहे थे। हो सकता है आप में से कुछ लोगों के केस में यहाँ पर ना किसी तरह की कोई कंडीशन रखी गई है जिस रीज़न की वजह से आप दोनों मिल नहीं पा रहे हो। चाहे इस पर्सन के सामने कोई कंडीशन रखी हो, आपके सामने रखी हो, पर किसी तरह की कोई कंडीशन रखी गई है जिस रीज़न की वजह से आप लोगों की रिलेशनशिप में मूवमेंट नहीं आ रहा है, तो ये पर्सन कल रात उस कंडीशन के मामले में भी सोच रहे थे और अपने आप को स्टक भी फील कर रहे थे। अगर वो कंडीशन बेसिकली आपकी तरफ से है, आपको दी गई है, तो इन्हें ऐसा लग रहा था कि आप उस कंडीशन को मानने के लिए क्यों तैयार नहीं हो रहे हो। अगर आप मान जाते हो तो सब चीज़ें फ्लो में हो जाएंगी, इनके मन मुताबिक हो जाएंगी। और अगर इनकी साइड से था तो इस पस इनकी तरफ वो कंडीशन है, तो इनके दिमाग में ये चल रहा था कि भाई ये कंडीशन क्यों रखी गई, अदरवाइज़ अब तक सब चीज़ें सॉल्व आउट हो गई होती। तो ओवरऑल पर्सन काफ़ी कुछ सोच विचार में तो रहे हैं, ये चीज़ें यहाँ पर डेफिनेटली हैं। बहुत कॉन्फ्लिक्ट चला है इस पर्सन के दिमाग में, ये चीज़ें हैं, ठीक है। आइसोलेशंस को क्लैरिफाई कीजिए, बताइए इस मामले में इस पर्सन की कल रात क्या एनर्जीज रही है, यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए। One two three four. Okay, तो यहाँ पर आया है two of swords in reverse, queen of swords, the moon in reverse and ace of swords. देखिए बेसिकली मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है कि आप लोगों के बीच में जो इस वक्त में खामोशियाँ चल रही है ना, वो बेसिकली आपको किसी चीज़ का रियलाइज़ कराने के लिए हो रही है, ठीक है। एज एन कि इस पर्सन की साइड से आपको एक साइलेंट ट्रीटमेंट दिया जा रहा है, मैनिपुलेट करने की यहाँ पर कोशिश करी जा रही है। और ये जो साइलेंट ट्रीटमेंट दिया जा रहा है डायरेक्टली इस पर्सन के माध्यम से नहीं दिया जा रहा, किसी थर्ड पार्टी की वजह से आपको ये साइलेंट ट्रीटमेंट दिया जा रहा है। यानी कि आप लोगों के बीच में ये पर्सन डेफिनेटली आपसे बात करना चाहते हैं, लेकिन आप लोगों के बीच में जो बातचीत नहीं हो रही है उस कन्वर्सेशन को इस थर्ड पार्टी ने ब्लॉक कर रखा है। ये कोई भी हो सकती है, महिला भी है, यहाँ पे फादर भी आया, मेल फिगर भी, फीमेल फिगर भी आई है, तो आपको ज़्यादा बेहतर पता होगा कि थर्ड एनर्जी आप लोगों के केस में कौन है जिसने आप लोगों के बीच में जो भी कन्वर्सेशन चल रहा था ना उसे ब्लॉक करा है। और ये पर्सन इन्हीं के कहने के मन मुताबिक आपसे बातचीत नहीं कर रहे हैं। तो आप लोगों के बीच में जो बातचीत नहीं हो रही है ना, कल रात ये पर्सन कहीं ना कहीं उसी चीज़ से बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे थे, क्योंकि इनका मन बहुत ज़्यादा आपसे बात करने का हो रहा था। आप लोगों के बीच में जो भी इश्यूज़ आए हैं ना उसे क्लियर करने की बेहद ज़्यादा इच्छा इस पर्सन के मन में जाग रही थी, क्लियरिटी लेकर आने की बहुत इच्छा इस पर्सन के मन में जाग रही थी कि आपको खुलकर बताएं कि क्या क्या सच्चाई है, क्यों ये खामोश है, आप क्यों खामोश हो, चीज़ें क्यों मूव नहीं कर रही हैं, सब चीज़ें ये आपके सामने दिल खोल कर रखते। लेकिन क्योंकि ये पर्सन ऐसा नहीं कर पा रहे थे, इसी रीज़न की वजह से ये अपने आप को काफ़ी ज़्यादा आइसोलेट फील कर रहे थे और इस पर्सन के दिमाग में बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट चल रहे थे। एक तरफ आप, आपका प्यार, आपका साथ और एक तरफ वो कंडीशन, वो डिफ्रेंशिएट जो आप लोगों के बीच में क्रिएट करे गए हैं, वो थर्ड पार्टी। तो इस चीज़ को लेकर ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब रहे। दिल से ये डेफिनेटली आपसे अटैच्ड हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, चीज़ों को डील नहीं कर पा रहे हैं, कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, कुछ कर नहीं पा रहे थे, तो काफ़ी ज़्यादा अपने आप को आइसोलेट फील कर रहे थे, यानी कि अपने आप को अगेन वही बात हो गई कि बहुत ज़्यादा कमज़ोर ये पर्सन अपने आप को कल रात फील कर रहे थे। ठीक है, चलिए अब इस पर्सन के मैसेजेस देखते हैं कि आपसे आखिर कहना क्या चाह रहे थे। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए मेरे व्यूअर्स के पर्सन आखिर उनसे क्या कहना चाह रहे थे। यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए। One two three four five six seven. चलिए इनके मैसेजेस देखते हैं। तो सबसे पहले आया है सॉरी। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन कल रात काफ़ी ज़्यादा सॉरी फील कर रहे थे, आपसे सॉरी कहना चाह रहे थे। I love you when you smile, ये आपसे कहना चाह रहे थे कि ये आपसे प्यार करते हैं जब आप मुस्कुराते हो, यानी कि इन्हें आपकी हंसी, आपका मुस्कुराना बहुत पसंद है, ये आपसे ये कहना चाहते हैं। आर यू स्टिल वेटिंग, आपसे पूछना चाह रहे थे कि क्या आप इनका आज भी वेट कर रहे हो या आप इनसे मूव ऑन कर गए हो। हैव यू मूव्ड ऑन, ये पर्सन आपसे ये कहना चाह रहे थे। I am terribly sorry and I wish that one day you can forgive me. तो अगेन सॉरी फील बहुत ज़्यादा कर रहे थे, जो इस पर्सन के दिमाग में काफ़ी ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट चला रही थी। Never give my place to anyone else, ये आपसे ये कहना चाह रहे थे कि इनका स्थान, इनकी जगह आप किसी और को मत देना। I want to come back but I can't now. तो ये आपसे ये भी कहना चाह रहे थे कि ये आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, जो मैंने आपको बताया भी कि बात करना चाहते हैं, लेकिन अभी आ नहीं पा रहे हैं क्योंकि आप लोगों के बीच के कम्युनिकेशन को किसी ने यहाँ पर ब्लॉक कर रखा है, सिचुएशन को पूरी तरह से अपने कंट्रोल में ले रखा है, इसी रीज़न की वजह से अभी आपकी तरफ आ नहीं पा रहे। तो ये आपसे ये भी कहना चाह रहे थे। चलिए आपके लिए गाइडेंस के कार्ड्स और निकालते हैं। मेरे जो भी व्यूअर्स हैं उनके लिए गाइडेंस के कार्ड्स दीजिए यूनिवर्स और बताइए उन्हें क्या करना चाहिए सिचुएशन में। यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए। तो यहाँ पर है नॉस्टैल्जिया, भाई आपको भी इस पर्सन की काफ़ी ज़्यादा कल रात याद आई है, ऐसा यहाँ पर दिख रहा है। ठीक है, थ्रोन्स, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए। स्टार्स, स्पेसशिप। देखिए बेसिकली यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि पहली चीज़ तो डेफिनेटली आपको भी इस पर्सन की काफ़ी ज़्यादा याद आती है। तो आपसे ये बोला जा रहा है कि जब आपको इस पर्सन की याद आती है तो उस वक्त में आप कोशिश करें तो आप मैनिफेस्ट करना स्टार्ट कर दें। जैसे आप मैनिफेस्ट करना स्टार्ट कर सकते हैं कि आपके पार्टनर का कॉल आपके पास अभी इस वक्त में आ रहा है, जब भी आपको आपके पर्सन की याद आती है तो उससे क्या होगा, आप थोड़ा सा नेगेटिव नहीं होगे, परेशान नहीं होंगे, उसकी बजाय आपका ध्यान मैनिफेस्टेशन पर लग जाएगा या आप कुछ ऐसी चीज़ें दिमाग में नहीं चलाओगे जो आपको परेशान करेंगी, ठीक है। उसके अलग आपसे यहाँ पर यह भी बोला जा रहा है कि देखो अगर आपको लगता है कि आप ऐसे पर्सन को डिज़र्व करते हो, आप तभी मैनिफेस्ट कीजिएगा, तभी इनके नाम का सेहरा आप पहनिएगा या इनके नाम की मेहंदी आप अपने हाथ में लगाइएगा, ऐसा आपसे बोला जा रहा है। अगर आपको ऐसा लगता है कि भाई आप डिज़र्व ही नहीं करते हो ऐसे पर्सन को, तो उसके बजाय आप बिना किसी बेझिझक के, बिना किसी डर के आप अपने आप पर काम करना स्टार्ट कर दीजिएगा, ऐसा बोला जा रहा है। यानी कि आप सेल्फ लव कीजिए, अपने आप से प्यार कीजिएगा, ठीक है। ऐसी गाइडेंस आपके लिए आ रही है। तो ये बेसिकली आपको पता है कि आप क्या डिज़र्व करते हो, आप किस नेचर के हो, क्या डिज़र्व करते हो, क्या आपको मिल रहा था या क्या मिल रहा है, और उसी के बेसिस पर आप किसी निर्णय पर पहुंच पाएंगे, ऐसा बोला जा रहा है। अगर आपको लगता है कि हाँ आप इस पर्सन को डिज़र्व करते हैं तो डेफिनेटली आप मैनिफेस्ट कर सकते हैं, बजाय उनके बारे में उस वक्त में परेशान होने के आप मैनिफेस्ट करना स्टार्ट कर दीजिएगा। तो ऐसी गाइडेंस यहाँ पर आप लोगों के लिए आ रही है। I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो। इस रीडिंग के माध्यम से आपको किसी तरह की कोई क्लियरिटी मिली हो। अगर आपको रीडिंग पसंद आती है, आपको किसी तरह की कोई क्लियरिटी मिलती है तो प्लीज़ बताइएगा ज़रूर, और मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि मैं इसी तरह से नई नई रीडिंग्स, नए नए टॉपिक्स आप लोगों के लिए लेकर आ सकूँ और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यूं ही बना रहे। आज के लिए बस इतना ही। Okay, bye bye.